DND. अब देखो DND क्या होता है, DND किस लिए यूज़ किया जा सकता है। मान लो आप चाहते हो भाई DND आप ऑन करना, तो DND का मतलब भी तो पता होना चाहिए। तो DND का मतलब होता है आप डिस्टर्ब नहीं होना चाहते। हो सकता है आप इस दौरान ऑनलाइन क्लासेस ज्वाइन कर रहे हो, अटेंड कर रहे हो, या आप खुद एक टीचर हो और आप नहीं चाहते किसी स्टूडेंट का फालतू कॉल मुझे आए उस वक्त जिसमें मैं क्लास ले रहा हूँ अपने बच्चों की, या आप अगर खुद स्टूडेंट हो तो नहीं चाहेंगे आपके माँ बाप आपको कॉल करें, ठीक है। तो इसलिए इसका यूज़ किया जाता है। अब इसका फीचर देख लो, बहुत कमाल का है। DND का मतलब हो जाता है do not disturb, full form इसकी do not disturb होती है। ओके, तो इसमें आप एकदम साइलेंट मोड में चले जाते हो, आपके फ़ोन में कोई भी आवाज़ नहीं आती, ताकि आप अपना पूरा ध्यान अपने उस काम पर लगा सको जो आप कर रहे हो। ऑनलाइन क्लास हो गई, तो ऑनलाइन क्लास में अगर DND आप यूज़ करते हो तो आपको आउटसाइड से कोई भी कॉल रिसीव नहीं होगी, क्योंकि वो एकदम साइलेंट हो जाएगी, आपको पता नहीं चलेगा आपको कॉल आ रहा है। सिर्फ अलार्म चलेगा, अलार्म आप उस वक्त बंद कर सकते हो। ओके, तो DND का मतलब पता चल गया आपको। अब इसमें कुछ सेटिंग्स आप कर सकते हो, अगर आप चाहो कुछ बदलाव कर सकते हो। कुछ चीज़ें हैं इसमें जो बता देता हूँ। अलो इनकमिंग कॉल्स, मतलब आप चाहते हो भाई कॉल्स आएँ, कॉल्स ज़रूरी है। हो सकता है कभी कभी इंपॉर्टेंट कॉल्स आ जाती है, हो सकता है आप में से कोई एक आधा बिजनेसमैन हो छोटा मोटा, वो चाहता है कि भाई मेरी इंपॉर्टेंट कॉल तो आनी ही चाहिए। तो यहाँ पर चार ऑप्शंस हैं। फ्रॉम एनी वन, किसी से भी कॉल आ जाए मुझे सुनाई दे जानी चाहिए, इवन मैं DND मोड में हूँ तब भी। फ्रॉम कॉन्टैक्ट्स ओनली, मेरे कॉन्टैक्ट्स में जितने भी बंदे हैं या बंदियाँ हैं, गर्लफ्रेंड्स है, भाजा, चाचा, भतीजा, जिस जो भी है, उनकी कॉल्स आनी चाहिए। अगर वो मेरे कॉन्टैक्ट में है तभी आएंगे। यहाँ पर है for from started contacts only, मतलब मतलब है कि जिन पर आपने स्टार लगा रखा होगा, जैसे व्हाट्सएप में क्या होता है, हम किसी से चैट करते हैं, उसके साथ हम बातें करते हैं, तो हम उसको कुछ ऐसी बार स्टार कर देते हैं, स्टार वाला ऑप्शन आता है। वैसे इसमें भी होता है, जैसे फेवरेट वाला ऑप्शन होता है कि ये मेरा फेवरेट कॉन्टैक्ट है तो मैं इससे जब चाहूँ बात करूँ। इवन मेरा अगर क्लास ज्वाइन हो रही हो, मेरी क्लास लगी हुई हो, क्लास अटेंड कर रहा हूँ, तब भी मेरा इसको कॉल आ जाए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अलो इनकमिंग कॉल्स, दोस्तों मैं यही आपको कहूँगा कि इसको तो आप बंद ही रखें, नॉन कर दें, ताकि कोई भी आपको डिस्टर्ब ना कर सके। और हाँ, ये चीज़ ज़रूर ऑन रखें, नोटिफाई अबाउट रिपीटेड कॉल्स। हो सकता है कोई इंपॉर्टेंट बात हो, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, आपकी क्लास से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात हो सकती है, तो इसको तो ऑन ही रखना। और रिस्ट्रिक्ट कर देना फ्लोटिंग नोटिफिकेशंस को, जो बहुत सारी यहाँ पर आती है, जैसे जोमेटो, स्विगी और ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम, जो भी जो भी ऐप्स आप यूज़ करते होंगे उनकी नोटिफिकेशन तो आपको भर भर कर आएगी। तो आप नहीं चाहेंगे भाई आपकी क्लास डिस्टर्ब हो, तो इसीलिए रिस्ट्रिक्ट कर दें, इसको ऑन ही रखें, इसको भी ऑन रखें और इसको नन कर दें, नॉन, ताकि किसी का भी कॉल मुझे ना आए, ठीक है। और आप चाहें तो स्केड्यूल कर सकते हैं, टाइम सेट कर सकते हैं, मतलब आप नहीं चाहते भाई DND हमेशा के लिए रहे, ऑफ कोर्स कोई नहीं चाहेगा कि do not disturb हमेशा के लिए आपके फ़ोन में सेट रहे, हो सकता है आप भूल जाओ DND ऑफ़ करना और कई दिनों तक ये रहे, आप सोचो भाई कुछ मुझे मैसेज नहीं आ रहे, कॉल्स नहीं आ रहे, फिर याद आया अरे यार मैंने तो DND ऑन कर रखा था। तो इसके लिए हमेशा स्केड्यूल ऑफ होता है, बट आप इसको ऑन कर लें, स्केड्यूल ऐड कर दें। यहाँ पर किस दिन आप DND यूज़ करना चाहते हो, किस दिन बंद करना चाहते हो, कौन सा दिन आप यूज़ करोगे और कब तक करोगे, किस टाइम तक करोगे। हालांकि मैं यूज़ नहीं करता, मुझे याद इतना तो पता ही होता है यार DND कब यूज़ करना है कब बंद करना है। सिर्फ ऑनलाइन क्लास हो तभी यूज़ करना, अदरवाइज़ इसको इस तरीके से यहाँ पर क्लिक करके बंद भी कर देना। बस DND जाएगा, जिसकी भी एप्लीकेशन की नोटिफिकेशन होगी वो सब दिखाई देगी आपको, ठीक है। इस तरीके से DND का यूज़ किया जाता है, एम आई के फ़ोन्स में हो या कोई भी फ़ोन हो, सब में यही चीज़ है कि do not disturb. तो उम्मीद है आपको पता चल गया। वीडियो अच्छी लगी तो आप लाइक कर सकते हैं। मैं मिलूंगा आपसे एक और वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।